हेलो एवरीवन तो एक रिलीफ मिला होगा आप लोगों को कि UPSC Prelims आपका ओवर हो चुका है। अब उसका रिज़ल्ट क्या रहेगा, क्या नहीं रहेगा, उसकी चिंता छोड़ के आप लोग दो तीन दिन के लिए प्लीज़ रेस्ट लीजिए, क्योंकि मेरे ख्याल से पिछले डेढ़ दो महीने से आप लोगों ने काफ़ी कड़ी मेहनत की होगी और आपके माइंड को फ़िलहाल रेस्ट की ज़रूरत है। फ़िलहाल स्ट्रेस मत दीजिए कि कट ऑफ़ जो है अगर हाई गई तो क्या होगा। तो ये सब चीज़ें जो है अभी फ़िलहाल डिस्कशन के लिए नहीं है। आप लोग जो है लगातार स्ट्रेस बनाए हुए हैं माइंड पे कि हाय मेरा तो नहीं हुआ, इतनी मेहनत की थी। तो अभी किसी ने प्रेडिक्ट नहीं किया है कि कट ऑफ़ जो है एक्यूरेटली इतनी ही होगी। ठीक है, जो आपकी कट ऑफ़ है वो हमेशा वेरी करती रहती है। और पिछले दो साल से अगर हम देखें, मतलब लास्ट ईयर 2018 और 2019 का अगर हम प्रीलिम्स देखें तो काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा है। 2019 का भी जो पेपर है प्रीलिम्स का, जीएस का जो पेपर है वो डिफ़िकल्ट रहा है। ऐसा नहीं है कि आपका इजी पेपर रहा है वो, ठीक है, काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा है। लोगों का मैंने देखा है कि जो लोग एनालिसिस कर रहे हैं या बोल रहे हैं कि मैंने ये ट्रिक बताई थी, वो ट्रिक बताई थी, उससे ये चीज़ हो जाती, वो चीज़ हो जाती, तो आप एक चीज़ देखिए कि कोई भी टॉपिक है उसके लिए आपको डीप एनालिसिस चाहिए, ठीक है। डीप नॉलेज जब तक आपको नहीं है उस चीज़ की, तब तक आप उस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाते हैं। और डीप नॉलेज होना आ, किसी भी टॉपिक के लिए ज़रूरी था इस पेपर को सॉल्व करना। यहाँ पे एलिमिनेशन ट्रिक डेफिनेटली वर्क कर रही थी, लेकिन एलिमिनेट भी आप तभी कर पाओगे जब आपको उस टॉपिक की नॉलेज होगी। वहाँ पे देखिए, मान लीजिए दो स्टेटमेंट्स आपस में कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं किसी क्वेश्चन की, मान लीजिए तीन स्टेटमेंट दी हुई हैं या चार स्टे, स्टेटमेंट दी हुई हैं और वहाँ पे दो स्टेटमेंट आपस में कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं। आपको पता है कि डेफिनेटली इसमें से एक नहीं होगा, लेकिन वो एक नहीं होगा उसके लिए भी आपको नॉलेज होनी ज़रूरी है कि ये क्यों नहीं होगा, ठीक है। आप तभी एलिमिनेट कर पाएंगे। तो एलिमिनेट करना भी इतना इजी नहीं है कि आप चीट ट्रिक दे रहे हैं बच्चों को कि आप ऐसे जो है ट्रिक यूज़ करेंगे तो आप उसको एलिमिनेट कर पाएंगे। आपको मैंने बोला था कि ऐसे आप ऐसी कोई भी स्टेटमेंट आती है तो आप इस वाले ऑप्शन को टिक करेंगे, वो चीज़ें वहाँ पे वर्क नहीं करती हैं जब तक आपको डीप नॉलेज नहीं है। काफ़ी अच्छे लेवल का पेपर बनाया हुआ है यूपीएससी, हमेशा जो जो जितने भी कोचिंग सेंटर हैं उनको चीट करने की कोशिश करती है, ठीक है। तो पेपर का लेवल जो है हर साल इंक्रीज़ होता जा रहा है, कंपटीशन भी इंक्रीज़ होता जा रहा है। हज़ारों यहाँ पे देखिए आपका कोचिंग इंस्टीट्यूट, और अब तो यूट्यूब पे इतनी भरमार है कि मटेरियल आपको जितना चाहे मटेरियल मिल सकता है, ठीक है। तो इन सभी को चीट करने के लिए जो है यूपीएससी अपना एक अलग लेवल रखती है और अपने लेवल के हिसाब से जो है अपने जो सिलेक्शन प्रोसेस को उसी हिसाब से वो सेट करती है और वहाँ पे देखिए पेपर देख के आपको पता लग गया होगा कि यूपीएससी को क्या चाहिए। ठीक है तो किसी भी टॉपिक की जब तक आपको डीप नॉलेज नहीं है तब तक आप वहाँ पे आ, कोई भी ट्रिक यूज़ नहीं कर सकते हैं। हाँ हो सकता है पाँच या चार क्वेश्चन में दस क्वेश्चन में आपकी वो ट्रिक यूज़ हो जाए लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन जो हैं उनके लिए आपको नॉलेज होनी ज़रूरी थी। तो ये तो हो गया जो प्रीलिम्स है उसके बारे में हमारा। ठीक है अब जो बच्चे सीरियस हैं और जिनका लगभग जो स्कोर है वो 90 से अबव जा रहा है ठीक है तो उनको मेंस की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। और देखिए मैं तो कहूँगी कि यहाँ 85 वाले स्टूडेंट भी है ना अभी होप मत छोड़िए आप लोग अभी इन हो। ठीक है जब तक रिज़ल्ट नहीं आता है आप इन हो और देखिए रिज़ल्ट आने के बाद आप कुछ नहीं कर पाएँगे क्योंकि आपके पास यहाँ पे देखिए आपके पास लगभग हंड्रेड एंड एट डेज़ बचे हुए हैं। अब इस हंड्रेड एंड एट डेज़ में से आपको एटीन डेज़ तो जो हैं रिवीजन के लिए रखने हैं यहाँ पे। ठीक है बीच में कि, आ, कभी आपका मूड स्विंग कर गया कभी और कोई प्रॉब्लम हो गई ठीक है कभी हेल्थ ख़राब हो गई तो 18 डेज़ आप रिवीजन या उन चीज़ों के लिए रख लीजिए कि आपका आ, कोई भी इमरजेंसी आ गई तो 18 डेज़ इन चीज़ों के लिए रख लीजिए। टोटल आपके पास 90 डेज़ हैं। 90 डेज़ में आपको ऑप्शनल भी करना है ठीक है आपको जीएस भी करना है एसए भी करना है और दो लैंग्वेज जो आपको क्वालिफाइंग होते हैं वो भी करनी है। तो सिर्फ 90 डेज़ आपके पास बचे हुए हैं और इन 90 डेज़ की जो मैनेजमेंट है जैसे आपका जो 90 डेज़ का जो रहेगा जो मैनेजमेंट टाइम मैनेजमेंट जो आपकी रहेगी वो सबसे ज़्यादा मायने रखेगी कि आप जो है इस पेपर में कैसा स्कोर कर पाएंगे। तो मेंस में आपकी मैनेजमेंट टाइम मैनेजमेंट आपकी बेस्ट रहेगी तभी आप बेस्ट स्कोर कर पाएंगे ठीक है। और फ़िलहाल आपको प्रिपेयर करने का भी का भी टाइम चाहिए आंसर राइटिंग का भी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्योंकि डायरेक्ट आप एग्ज़ाम में बैठ के नहीं लिख पाएंगे ठीक है वहाँ पे आप चीज़ें प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे एकदम से तो एटलीस्ट आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी वन मंथ तो एटलीस्ट करनी पड़ेगी। आप चाहे स्टार्टिंग में कीजिए आप चाहे लास्ट में कीजिए ये तो आपको मस्ट है आपको करनी ही पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे दो तीन दिन का आप रेस्ट लीजिए तो अगर तीन दिन का अगर आप रेस्ट लेते हैं तो हंड्रेड एंड फाइव डेज़ बच गए आपके पास ठीक है। अब आप अगर सेवन डेज़ का रेस्ट लेते हैं तो आप अफोर्ड नहीं कर पाएंगे उस चीज़ को क्योंकि सेवन डेज़ का रेस्ट काफ़ी हो जाएगा। और फ़िलहाल आप लोग जैसे अगर इंटेंस स्टडी करते हैं तो बीच में भी आपको एक दो दिन जो है रेस्ट चाहिए होगा तो फ़िलहाल आप दो या तीन दिन का रेस्ट लेके दोबारा अपनी मैदान में कूद पड़िए।
तो आपके एक बार जो कट ऑफ़ है वो देख लेते हैं कि कट ऑफ़ जो है वो आ, कैसी रहेगी, कितनी, कहाँ तक जा सकती है। लास्ट ईयर के साथ जो है कंपेयर कर लेते हैं थोड़ा, तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपकी जो कट ऑफ़ है वो 2018 में 98 थी। तो 2018 का पेपर अगर दे, हम देखें तो क्वाइट डिफ़िकल्ट पेपर यहाँ पे रहा है और उसी के लेवल का जो है 2019 का हमारा पेपर रहा है। 2019 का इवन डिफ़िकल्ट है 2018 से भी, ठीक है। तो अभी के लिए जो है पेपर काफ़ी डिफ़िकल्ट लग रहा है। इन the मतलब मॉडरेट से डिफ़िकल्ट के बीच में पेपर की कैटेगरी यहाँ पे रही है। देखिए टू थाउज़ेंड सेवनटीन में hundred and five, two thousand sixteen में हंड्रेड एंड सिक्सटीन और टू थाउज़ेंड फिफ्टीन में हंड्रेड एंड सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे इन दोनों साल में जो है पेपर काफ़ी इजी था इन कंपैरिजन टू 2018 और 19। तो यहाँ पे अगर हम प्रेडिक्ट करें कि जो कट ऑफ है 2019 की, वो मेरे हिसाब से 90 90 टू 105 के बीच में वेरी करेगी। और 85 वाले स्टूडेंट को भी मैं अभी के लिए यही कहूँगी कि आप जो है तैयारी कीजिए, अपनी उम्मीद मत छोड़िए, क्योंकि पेपर का जो रिज़ल्ट है वो आने के बाद आपके पास टाइम नहीं रहेगा। लगभग डेढ़ महीना या महीना जो है यूपीएससी लेती है रिज़ल्ट डिक्लेयर करने में, तो फिर आपके पास बिल्कुल कम टाइम रह जाएगा। सिक्सटी डेज़ में आप जो है प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे और भागा दौड़ में ही टाइम आपका निकल जाएगा। तो बेस्ट रहेगा कि अभी से अपना मेंस के लिए एक टाइम जो है प्लान बना के चलें टाइम मैनेजमेंट के लिए, और किस टाइम में कितना क्या करना है वो सभी चीज़ें अगर प्लान के हिसाब से चलेंगे तो आपका पेपर जो है ईजीली आपका हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट भी है कि जो लोग मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए सितंबर 2018 से सितंबर 2019 तक की चार मैगज़ीन हमने कवर की हैं और उसके लिए एक पेड ग्रुप आप लोगों का बनाया हुआ है। तो जो मैगज़ीन है वो कौन-कौन सी कवर की हैं हमने, पहला है योजना, दूसरा आपका कुरुक्षेत्रा, तीसरा आपका ज्योग्राफी एंड you और फोर्थ है साइंस रिपोर्टर, ठीक है। तो ये चारों मैगज़ीन जो हैं पूरे एक साल की जो मैगज़ीन है चारों वो हमने कवर की हुई हैं। तो आप लोगों के लिए पेड ग्रुप बनाया हुआ है और आप मुझे व्हाट्सएप करते कर सकते हैं उस ग्रुप में शामिल होने के लिए, जिसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ, आप हमें वहाँ से पेड ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है।